Hello friends, welcome to the GTU studies and the subject material science and metallurgy for the chapter heat treatment of steels and the topic is TTT diagram I am going to start this chapter with the first topic of the chapter TTT diagram and full form is time temperature transformation diagram diagram means a graph हाई छे एक ग्राफ मा बे एक्सिस दो करवानी छे एक एक्सिस चे time अने बिजी एक्सिस चे temperature अने time अने temperature बे एक्सिस वच चे आपडे एक फेस माथी बिजा फेस माथ थतू transformation बतावानू छे लाखा डायाग्राम नू नाम राखेलू छे time temperature transformation short form TTT diagram सु आनो यूस तसे अने कई दित्य डेवलोप थे हो ए आपडे आजे वीडियो लेक्चर नी अन्द समझ सू अने घणिबदी वार एक्जाम माँ साथ मार्क नी अन्द TTT diagram ड्रो करी explain करवानू पुछाए गये लूँचे तो आपडे स्टार्ट करिए सौथी पेला प्रिवियस वीडियो लेक्चर मां में तमने परलाइट, बैनाइट, एन मार्टेन साइट आओ वीडियो लेक्चर नू नाम छे एमा में तमने आ त्रोन फेज नू इंट्रोड़क्शन आई पूतू कि ओस्टेनाइट नू जरे तमें कुलिंग करशो बिलो देन 723 डिग्री सेल्चे साथ सो त्रेविस करता नीचे त्यारे एमा थी परलाइट बने चेहू तमें आयन-ायन कार्बाइट डायाग्राम मां स्टडी करी गया पन इट इस अ इक्विलिब्रियम डायाग्राम त्यारे में एऊ किदू तू रियल मां आओ नही थाए रियल मां ओस्टेनाइट नू जयरे कुलिंग करसो बिलो 723 डिग्री सेल्चेस त्यारे त्रन टाइप ना फेज बनवानी पॉसिबिलिटी जे इको ना उपर डिपेंड करे छे कुलिंग टाइम एडले के कुलिंग स्पीड केटली छे ना उपर अने आभी का एक लास्ट मां तमने फिगर बता वेली है थी कि ओस्टेनाइट इस ट्रांसफोर्म इन्टू परलाइट वेन देर इस अ स्लो कुलिंग ओस्टेनाइट इस ट्रांसफोर्म इन्टू बेनाइट वेन देर इस अ मोडरेट कुलिंग और देर इस अ रैपिड कुल बस तो आ त्राण फेस ने आपडे ड्रो करवाना छे टाइम अने टेंप्रेचर नी एक्सिज वच्चे तो एने के वाई TTT डायाग्राम रेडी तो आवे TTT डायाग्राम नूँ सोथी पेला इंट्रोडक्शन आपी दो तो रियल मां सोथाई के ओस्टे नाइट माथी में तमने जैम कीदू के 723 करता नीचे आउसो एटले त्रॉन टाइप ना फेस मड़े जे अनि कोना उपर डिपेंड करे छे हुए तमने आईडी आई से डिपेंड्स ओन कुलिंग टाइम यहले के डिपेंडन ओन टाइम छे मा पन जैरे रैपिड कुलिंग करवा छो तो माटे इनसाइट मले छे आउ तमने आवे ओल्रेडी खबर छे अवे आयन कार्बन डाइग्राम मा आपडे माटे इनसाइट नो तू बताई हुए नू रिजन मे तमने प्रिवेस वीडियो मा पन कीदू तू कि इट इट इक्विल इक्विलिब्रियम डाइग्राम पन जैरे रियल मा तमे करवा जासो चैरे इक्विलिब्रियम कंडिशन मले जेवु कंपल्सरी नो ओल एटला माटे आपडे रियल काईक वस्तु बतावा माटे टी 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 डाइग्राम इंट्रोडक्शन करवानू छे यहले के आब दू गणा टाइम पेला स्टील ना गणा बद्या सेंपल लेवा माईवा कांके आ टी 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 डाइग्राम कोना माटे छे स्टील माटे च्छे कांके परलाइची सेमा आवे रेंज मा स्टील नी रेंज मा आवे यहले स्टील ना गणा बद्या अलग-अलग परसंटेज ना से practical करवा माइवा, येने heated करवा माइवा, वैने पाछु cooling करवा माइवा, ए उपर थी अलग अलग temperature time प्रमाणे केवा प्रकार्ना phase मले छे, structure मले छे, इनना उपर थी आखो टा डायाग्राम छी रिप्रेजन करेलो छे, आपड़े यहनु श्टडी करीने, रियल मां जयरे प्राक्टिकल करवा होए, तो यह डायाग्राम नो यूज करवानों छे, रेडी, आ थे ग्यू इंट्रोडक्शन, अवे सु टी-टी-टी डायाग्राम ड्रो करवा मां काम आव सेज होई, तो सौथ पहला तो में तमने किदू आ सेंपल नी जे वस्तु छे एच छे, अवे यहां टी-टी-टी डायाग्राम ड्रो करवा माटे में वस्तु लगेली छे समझो, इस ओप्टेंज टाइम्स एट डिफरन्ट ट्रांस्फोर्मेशन टेंप्रेचर आर प्लोटेड ओन टेंप्रेचर वर्सीज टाइम ग्राफ, यहले के ग्राफ दुरवानों छे, यह तमने खबर छे बे एक्सिस वच्चे आवे, यह मां ओरिजोन्टल एक्सिस उपड टाइम बता वी जो औने वर्टिकल एक्सिस उपड टेंप्रेचर बताओ, याद रग जो, ओन ओरिजोन्टल एक्सिस दे टाइम एन इन वर्टिकल एक्सिस देर इस टेंप्रेचर अने आप बनने वच्चे जे तमें ट्रांस्फोर्मेशन बताओ चो अलग-अलग फेज नू, ए आखो डायाग्राम कंस्ट्रक्थ से तही आर्थ से एने के वाई TTT डायाग्राम, तो आपड़े जोईए पेला तो ट्राणे फेज चे कई रीते कंस्ट्रक्थ से अने यहने कई रीते बतावा, शुथी पेलो फेज लिए परलाइट, सुकाम परलाइट थी स्टार्ट करिये जी है, कांके स्लो कुलिंग थी स्टार्ट करवानू आई, स्लो कुलिंग नो पहला तो मिनिंग समझावी दो, शुआ वेज शुआ पालिटा, स्लो कुलिंग करवा, टो स्लो कुलिंग नोरी युवि दो, शुआ जू और शुआ बतावा, टाइम चीछ आई रीत भतावानू एजो ले जो तमें, पहलो जे जे DGT 1 सेकंड जे, पच्छी 10 ना फर्म मा भतावानूचे 1 से पच्छी 3Sुलेवानूचे 10 10 पच्छी 100 एंदल है 10−2 बतावानूचे 1 Carnegie PPS पच्छी 1000 एंदल है 10−3 बतावानूचे पच्छी 10,000 एटले 10 raise to 4 और पच्छी 1 lakh एटले 10 raise to 5 10 raise to 5 सुधी तमारे बतावानुचे यह ना थी आगल बतावानी जरूर नथी अहीं टेंप्रेचर बतावी जो क्या सुधी टेंप्रेचर बतावानुचे यह उपर स्टेबल मली जाए त्या सुधी बतावानुचे आख्वा एन कार्बन डायाग्राम नथी ड्रो करवानुचे कांके 723 करता उपर ओस्टेनाइट होए अने यह नी निच्चे जही केवा फेज मल जे एकलू बतावानुचे आथेगे बे एक्सेज अवे कई रीते सुध्रो करू एना उपर जी तो सौथी पहला कया फेज माटे ची यह ओस्टेनाइट टू परलाइट परलाइट होए एक के एकली कुलिग तेस से स्लो कुलिग तेसे डे पलिच करूँचे के वधर है टाइम लेहने टेंपरेचर वछू रिड़ी nearby ताइम नीचतर फाहनीं करेंवानुच परण 12 निचे नो आउता नहीं थे फास्ट कूलिंग, अन्मीडियेट कूलिंग थै स, ऐले 9 बतावे लूट तो, आप 12 बता वी दीुछ, एकले जो यहाँ पर्लाइट मारौ तो आंटे में लखी अधिंग सब्सक्राइब थे अभी यिया का बाजा उनका बालीड थे ऑस्तेबल थे पर लेपसाइट नाइट जहीं पर बूता बूता, बूता माजाई अपने ब्सक्राइब स्वीशा अधिया नीचे अधिकलत ने बूताईब नाइट बूता बूता जी राइट सेट है जाओ एटला ग्रीन लाइन आवे छे जिरो परशंटेज परलाइट एटले के यहां ग्रीन लाइन सुधी पुरे-पुरो सोट का ऑस्टे नाइट है जे वी ग्रीन लाइन क्रोस करसू परलाइट स्टार्ट थे जैसे बन वानो कई बाजू slow cooling मा अटला एरिया मा परलाइट छे या डोटेड लाइन ब्लेक डोटेड लाइन सुधी लिए या पचास्ट का ओस्टेनाइट अन्या पचास्ट का परलाइट है इसे या पचास्ट का लगी दिदू अन्य हजी राइट सेड हो एले रेड लाइन मा अल से ही रेड लाइन सुब बता है चे के तिया ओस्टेनाइट सी जिरो थे गिए या परलाइट सो टका थे गिए इसे 100 परसंटेज अन्य डायाग्राम नी रेड लाइन नी आबाजू आउसे राइट साइड अले टोटली आखवानू छे 600 के 550 जुदी जो इसको जो 500 अन्य 600 नी वच्चे 550 अत्वा तो 600 सुदी अटला टेम्परेचर नी रेंज मात पर लाइट मौल से यानी नी नीचे जो आओ तो यी मीडियेट कुलिंग मॉडरेट कुलिंग धेई जैसे मीडियम बरोबर टैंग बदू छे एट करी जो साव उच्चू करी जो तो फटाफट कुलिंग जो फास कुलिंग जेगियो एटले पहला तो slow cooling, moderate cooling अन्य fast cooling नो meaning समझ वानू छे एटले slow cooling एटले हुँ ताई के time वदारे लेवानू छे आन्य टैंप्रेचर छे उच्छू reduce करवानू छे तो 723 नी नजी करेवानू छे बने एटलो आवी काईक line draw करवानी एमा आवे बे परलाइक मलवानी possibilities छे पहलो परलाइक जे स्टार्टिंग मा मलसे जे साव नजी कुपर मलसे ए स्टार्टिंग मा आवसे course परलाइक परलाइक जे पार्टिकल्स है जेने आपने ग्रेंस कही है जी एटॉम नी अंदर अथ्वा तो स्ट्रक्चर नी अंदर इजे ग्रेंस चे अब ये प्रकार ना हुए ये फड़वस्थित अने का विवस्थित अंगे गुजराती मा वर्ड कई सके तो एने आपने course वस्तु के वहाँ व्यवस्थित मिन्स के रेंडमली ये पेटन मा गोठोई लाऊ है एक दम सरस पैटन मा गोठोय लाओ विवस्तित रिते तो एना आपड़े फाइन कही है छी कोर्स परलाइट स्टार्टिंग मा मलसे उपर कोर्स परलाइट छी कि वह इसे relatively soft और टेम्परेचर कि वह इसे वधा रही से कांके स्टार्टिंग मा या उपर मलसे हजी थोड़ाक नीचे आऊ सो एटला कोर्स परलाइट नी जग्या है सु मलसे फाइन परलाइट मलसे हशे ये पन स्वफ्टत त्य पन कोर्स परलाइट नी कंपेरिजन मा relatively के हो है से हाड है से अने येनू टेम्परेचर के हो है से थोड़ कोच हो है हवे इना स्ट्रक्चर बतावी दिए तो सौथी पेला में कि दू यहां में लेप साइट सूओ तो ओस्टेनाइट जाईशे पचास्ट का ये जाओ तो थोड़ाक ओस्टेनाइट ना पार्टिकल्स ने वच्चे वच्चे परलाइट मलाइशे परलाइट ये अवे आयन कार्बन डायग्राम ने फियजिस भूलवाना ना थी अवे यादे जोग जोए के परलाइट मीन्स इटीस दा मिक्स्चर ओफ फेराइट आल्फा अयन और सिमेंटाइट अने परलाइट बता ओने निया आवी रेट ने ब्लेक ने वाइट बेल ला आने राइट साइड नो जे पोर्शन छे इस वटकाद परलाइट वाड़ो रेशे तो आरी ते तमारे साउती प्टेलों फेज परलाइट बतावाणू छे अलग अलग फेस माटे अलग अलग डायाग्राम नथी ड्रो करवानो, don't worry आउन खाली तमने कई रिते one by one फेस चे डेवलोप थाए बताऊ, पछी त्राणई नो भेगो एक साथे बतावी देश तमारे डायाग्राम मा आवा स्ट्रक्चर ही ड्रो नथी करवाना, एटले इजी इच्छे अवे आपने जहिए बीजा फेस माँ, ओस्टे नाइट टू बेनाइट में किदू ये प्रमाने, परलाइट क्या सुधी मल से, 600 थो तो 550 सुधी, 550 डिग्री सुधी मल से पन अवे थोड़िक स्पीड वधारी जो, एले के 550 करता नीचे आओ, तो थोड़ूक स्पीड वधी गए अटले आने, फास्ट कुलिंग तो नहीं कही है, पन मोडरेट कुलिंग के सुधी अवे अवे बता वी प्रमाने, 250 थी 550 डिग्री सेलसेस सुधी, परलाइट करता नीचे आने, नीचे फास्ट कुलिंग माले, बता वी बता वी दो, शौती पहला तो जे फेराइट अने, सिमेंटाइट चे ये बंडेनु मिक्स्चर चे फाइन मल से, कांके परलाइट करता त प्रवाइन जाए शेले के ग्रोथ तसे थोड़ों एले नुकलियेशन चे ट्रांस्पोर्मेशन थिए उके वाई एकला माटे फेराइट छे एमा थी वदारे पर तू सिमेन टाइट छे बनवानू स्टार्ट थतु वही चे अवे उतम ने बेनाइट करी ते बनावी देव एसी खवाडी देव चो अउपर नो डियाग्राम ओल्डेडी आप्रे ड्रो करी ने समझीली दो तो अवे इन थी जोता यहां जो शोटका पर लाइट वाड़ों में बतावी दिदूश अवे आप्रे जे समझवानूची यह प टू प्रिवेंट माटेंच साइट लेके पर लाइट छे अवेड करतू एटलू कुलिंग करो पन एटलू इवधार नथी लोग फास्ट कुलिंग करवानू के माटेंच साइट यह मली जाए लग बेही नी वच्चे बनतू बेनाइट माल से अटले में तमने किदू यह प् वच्चे डोटेड लाइन जयसे ब्लेक पचस टका बेनाइट यह पक्स स goodness रोग पहान बेनाइट धैसे अने रोग षैल्य जै जीरो स indo okay Öbendky मल से अने right साइड शे हो फुह पुरे पूरू बेनाइट तो यह लोवर बेनाइट इतला नाम आपी ने खाली देखाड़ वानु वह इज रेडी अवे आपने सिमेंटाइट समझी सिमेंटाइट क्या रहे मौल से के जारे तमें साथ्सो त्रेविस्तिक कुलिंग करो अने सिधक्यां वियाओ बहु नीचे टेमपरेचर है बिलो देन 200 अने टाइम केकलो लेवानु हाव थोडो के हो मिन्स के विदिन असोर्थ ताइम तेमपरेचर विल रिदूस वेरी वेरी लॉग देन इतला एक मिस्टेक से ओस्टेनाइक टू मार्टाइन साइट अने इतला के इतला एक फॉंस एक टेमपरेचर बीलो बेनाइट रिजिया अने structure के हुँ मले छे के जे परलाइट मां BCC जे हुँ मल तू तू ए नी जिख्या है जे मार्टेन साइट मां मले छे के हुँँ इसे BCT Body Centered Tetragonal आ ओल्रेडी में तमने मार्टेन साइट ना इंट्रोड़क्शन मां जे परलाइट बेनाइट मार्टेन साइट एवा फेजिज नो विडियो लेक्चर छे एनी अंदर सम्झावी दि देलू छे रेडी एला के आब दी प्रोसेस थी टाइम डिपेंडन छे अने आब दी वस्तु में की देली छे एला फरीवार वधार रेनाथी टाइम बगारतो आज सेम वस्तु में तमने बतावेली छे के ओस्टेनाइट है जे मां एपसिस है से मांटेन साइट मोल से眼 मांबीची स्टक्चर है रेपेड कुलिंग लें चेक्छी नहीं मांधि शूबनी जसे मांटेन साइट मांटेन साइट किया बतावा नू बिलो 250 ड़ी चल्स एना मा सब्सक्राइब करें तो आरी ते तमारे त्रोने भेगु करी ने समझ वानू छे जे मां में तमने सू बतावी दिदू जो आया लाइन बतावी दिजी छे क्या 723 डिग्री सेल्सेस यनी उपर आईशे परलाइट आडाबी बजुनों पोर्शन छे इपरलाइट अन्स्टेबल जे आजे उपर नी लाइन जे आरी ते आवे छे एशे जिरो टका वाली लाइन जे जिरो टका परलाइट बेनाइन माते इन साइड है इसे सो टका ओस्टेनाइट इसे वच्चे नी डोटेट लाइन बतावानी छे पचास टका माते अन्य आजे राइट पोर्शन वाली लाइन छे तो आया आ लाइन छे इसे सो टका वाली लाइन अहिया स्टार्टिंग मा नीचे आओ 250 सुधी तो बेनाइट मल से मा उपर नी जग्ये अपर बेनाइट अने नीचे लोवर बेनाइट डायाग्राम छे एनू काउ जो तो आहीं थी स्टार्ट करी ने राइट वाली लाइन छे यहीं सुधी जैसे यहीं रिजन्स दो छे कि आहीं पाची आम कियम नाथी आओ ती कांके रेपिट कुलिंग यहां थावानुचे अने अजे उपर नी लाइन छे एपन आईया थी आईया वीने अटकी जैसे अने आईया थी पाची ओरे जोन्तल लाइन तो आहीं थी ऑस्टेने आइट मा सिद्ध नो पोर्षन बेनाइट और नी नीचे नो पोर्षन मातेंसाइड अन्य आज ही कव में तमने समझाएवे प्रमाने अज एट विल ट्रांसफर्म फ्रोम जिरो पर्संटेज टू वान अंडेड पर्संटेज विद ताइम कंसिडरेशन शुथी वदारे टाइम लिओ तो पर्लाइट यहां मल से गरोबर धिमे धिमे तमे टाइम गटारता जाओ अन्य टेंप्रेचर से वदारता जाओ तो क्या सुधी पर्लाइट बनी सके जे पांसो पच्चास सुधी बन से वे टाइम छहीं तमें सावी अचोल योने 5500 निचे आओ अटले टोटल गम्ए अटलो टाइम लो टाइम लो 2प मल से अरे अवे टाइम वधारी दियो पन 5500 निचे वच्चे रेअट यो फड्य शेव तमें 10 डेश टू 5 शेकंड लिओ के 10 सेकंड लिओ अडिसो ने पान्षो पच्छाज सब्चे मोले एटले ये ers found our ten side इंस फउन सेकंड लिए कई one 10 थूले क्योंड एटले रैंपिड कुलिंग के वाई इले येसे dość आप फेरनाइट माँ टेम्परेचर से घणा बिदा फेरनाइट माँ यूज करता हो एटले बतावेलो जे आपड़े आने जोवानी जरूर नती आपड़े जे प्रिवेस स्लाइड माँ जे ड्रो करेलो जो यो एज ड्रो करवानो छे बस इडाग्राम ड्रो करो में तमने जे स समझाईओ त्राण फेर भी से एक्सप्लेइन करो अमुग पॉइंट बतावा हो है बुक मां बतावेला हो है प्रमाने प्रमाने बतावे जो अन्ने अटलु एक्सप्लेइन ने ड्रो करो याडल साथ माती साथ माग मली जेसे तो आ तो आज नो आपड़ो वीडियो लेक्चर जे मा आपड़े समझा टी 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 डायाग्राम टाइम टेंपरेचर ट्रांस्फोर्मेशन आए वब तबने समझाण हो है आची स्टील माटे जावे कास्ट आयन माटे ने याद रग जो पेला तो स्टील नी अंदर नी वस् पोटन छे तो आज वीडियो मा डायाग्राम समझाण हो है तो वीडियो लाइक करो शेयर करो ने सबस्क्राइब करो जी टी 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 चैनल अन्य आपड़े पीटी नी पीडिएफ मेलावा माटे यू केन विजिट वेबसाइट www.gtustudies.com थेंक यू